स्पेशल veg biryani बनाते हैं जो खाने में बहुत ही लाजवाब और स्वादिष्ट है। It's a full of flavour and a complete meal. Mainly biryani जो है नॉन वेजिटेरियन होती है, पर मेरी इस veg biryani की रेसिपी में आपको बहुत सारे एरोमा और स्वाद भी मिलेंगे।
Hello everyone, welcome to manju's kitchen. चलिए बनाते हैं soya granule biryani.
ये है सोया के छोटे-छोटे टुकड़े जो मैंने हाफ कप लिया है। ये मार्केट में अवेलेबल है और आप इसे घर पर भी सोया चंक को क्रश करके बना सकते हैं। इसे हम वन कप पानी में 10 मिनट के लिए सोक करेंगे और पानी बाद में निकाल करके उसको निचोड़ करके हमने रख लेना है। एक कप basmati राइस पानी में भिगा लिया है। गैस पर स्टीमर में पानी डालकर हमने गरम कर लिया है। सब्जियों को हम फ्राई ना करके स्टीम करेंगे। Half cup each capsicum, cauliflower, carrot और पोटैटो लिया है। मीडियम फ्लेम पर हम 10 से 15 मिनट के लिए हम इसे स्टीम करेंगे। हम फ्राई करके भी सब्जियों को ले सकते हैं, पर ज़्यादा ऑयल अवॉइड करने के लिए मैं स्टीम करना प्रेफर करती हूँ। सब्जियों को हम थोड़ा फैला करके रखेंगे जिससे कि ये अच्छे से स्टीम हो जाएं। सब्ज़ी आप अपनी चॉइस से मशरूम, बीन्स कुछ भी ले सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब हम कवर लगा देंगे और इसे पकने देंगे। अब हम पेस्ट बना लेते हैं। दो मीडियम साइज़ टमाटर, एक इंच Ginger है और तीन चार लहसुन की कलियां हैं। कढ़ाई गरम हो चुकी है। हम इसमें डालेंगे दो से तीन टेबलस्पून के करीब घी। आप चाहें तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है। मैं घी डाल रही हूँ क्योंकि घी से अच्छा स्वाद आ जाता है। और अब हम डालेंगे हमारे सारे जो साबुत गरम मसाला है। तेज़ पत्ता एक लिया हुआ है, बड़ी इलायची एक है, छोटी इलायची दो से तीन डालें, सिनेमम एक, लौंग और काली मिर्च के चार पांच दाने हम डालेंगे और साथ ही जीरा साबुत हमने वन टीस्पून डाल दिया है। अब इसे हम थोड़ा मिला लेते हैं और मसालों को अच्छे से चटकने देंगे। और अब हम ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज जो मैंने एक मीडियम साइज़ का लिया है, और इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। इसे दो से तीन मिनट तक हमने फ्राई करना है। पानी भी हमारा उबल चुका है, प्याज भी ब्राउन हो चुका है।
अब हम टमाटो जो प्यूरी बनाया था ये हम इसमें ऐड कर देंगे और फ्लेम हमने मीडियम ही रखा हुआ है। इसे चला देते हैं। मसालों को दो से तीन मिनट तक हमने पकाना है। अब हम चावल को पानी में डाल देते हैं। चावल हमने ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, आधा ही पकाना है, तो इस बात का ध्यान रखें, आप चलाते रहें बीच-बीच में। मसाले ऐड करेंगे। Red chilli powder half teaspoon, turmeric powder half teaspoon, dhania powder one teaspoon, jeera powder half teaspoon, garam masala powder half teaspoon. अब हम डालेंगे veg biryani का मसाला टू टीस्पून के करीब, किसी भी ब्रांड का आप यूज़ कर सकते हैं। और अब हम डालेंगे सॉल्ट, एज़ पर टेस्ट हम सॉल्ट डाल रहे हैं और इन्हें हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मसालों को अच्छे से हमने दो से तीन मिनट तक भून लेना है। फ्लेम को हमने मीडियम ही रखा हुआ है। इसे हमने अच्छे से चला दिया है। अब इसे हम ढक देते हैं। चावल भी हम चला देते हैं और हमारी सब्ज़ियाँ जो हैं उसे भी हम चेक कर लेते हैं। ये स्टीम हो चुकी हैं और गैस बंद कर देते हैं। तीन मिनट हो चुके हैं। मसाला चेक कर लेते हैं, अच्छे से भुन चुका है। मसाले से घी भी सेपरेट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे soaked सोया ग्रैन्यूल्स। इसका पानी निचोड़ कर हमने निकाल लिया था। और हम साथ ही ऐड करेंगे इसमें हरा मटर जो कि मैंने हाफ कप लिया हुआ है, और Paneer Half cup ये भी मैंने लिया हुआ है। ये दोनों ही मैंने फ्रोज़न लिए हुए हैं। और काजू के टुकड़े जो मैंने वन फोर्थ कप लिया है, और साथ ही डालेंगे फ्रेश मिंट बारीक काट करके मैंने लिया हुआ एक टेबलस्पून के करीब। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इन सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिला लेना है। बिल्कुल मसाले अच्छे से मिल जाने चाहिए, तब तक हम चलाएंगे इसे। और फिर इसे हम दो से तीन मिनट तक ढक करके लो फ्लेम पर हम पकाएंगे। चावल उबल चुके हैं। अब हम इसका पानी निकाल लेते हैं। ध्यान रहे चावल ज़्यादा ओवर कुक नहीं होने चाहिए। साथ ही हम सब्जियों को भी चेक कर लेते हैं। दो मिनट हो चुके हैं, अच्छे से मसाले मिल चुके हैं। और अब हम इसमें जो हमने स्टीम वेजिटेबल किया था उसे हम ऐड कर देंगे। अच्छे से स्टीम हो चुके हैं सब्जियां भी, और अब हम इन्हें चला देते हैं। ये देखिए, इन्हें हम मिक्स कर देते हैं। हल्के हाथों से ही मिलाएं जिससे कि सब्जियां टूटे नहीं। ये हमारा मसाला अब बिल्कुल तैयार है।
ये देखिए, बिल्कुल रेडी हो चुका है। दम पर रखने के लिए मैंने एक हैवी बॉटम पैन लिया है। अब मैं इसमें घी डालूँगी एक टेबलस्पून और अब हम बिरयानी को इसमें सेट करेंगे। राइस का एक लेयर पहले हम डालेंगे, इसे हम अच्छे से चारों तरफ फैला लेंगे। चावल बिल्कुल परफेक्ट पके हैं, हाफ कुक्ड हैं। और अब हम इसका सेकंड लेयर डालने जा रहे हैं जो कि मसालों का है। इसे भी हम अच्छे से चारों तरफ फैला लेंगे। और अब हम डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, ये ऑप्शनल है, इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम डालेंगे फ्रेश पुदीना के पत्ते, इसे हाथ से थोड़ा तोड़ करके फैला देंगे। और अब हम अपना नेक्स्ट लेयर तैयार करेंगे। चावल को सेम उसी तरीके से हम हल्के हाथों से चारों तरफ फैला देंगे। हमें दबाना नहीं है इसको, नहीं तो आपस में ये चिपक जाएंगे, इसीलिए आप ध्यान रखिए इस बात का। और अब हम मसालों की लेयर बनाएंगे। मसालों को भी हम ऐसे ही चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे और हल्के हाथों से इसे हम फैला करके रखेंगे। सेम प्रोसीजर में अब मैं थोड़ा सा ग्रीन चिली ऊपर से डालूंगी और हल्का सा गरम मसाला का पाउडर डाल रही हूँ। और फिर पुदीना के पत्तों को हाथ से तोड़ करके सेम वैसे ही फैला लेना है। ऊपर से हम डालेंगे एक या दो टेबलस्पून के करीब घी। और अब हम ढक्कन को लगा देंगे और लो फ्लेम पर आठ से दस मिनट तक हम इसे दम पर पकने देंगे। लीजिए, तैयार है soya granule biryani. तो है ना मज़ेदार, प्रोटीन और स्वाद से भरी हुई, साथ ही बहुत ही nutritious भी है। बहुत ही खिले खिले बने हैं। और अब हम मैं इसको निकाल के दिखाती हूँ, बिल्कुल अलग-अलग दाने हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी ये बिरयानी की रेसिपी, कमेंट करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Take care and bye bye.